बिहार में एक रैली निकल रही थी। रैली में ऊंचे पद वाले, सभी जाति वाले, वकील, छात्र और पत्रकार भी थे। एक लड़की भी थी जिसके एक ही स्तन था। कुछ राक्षसों ने उसके घर में उसके घर वालों के सामने उसका बलात्कार किया और उसका एक स्तन काट दिया। सभी जिला मजिस्ट्रेट के दफ्तर के सामने नारे लगा रहे थे कि ये पुलिस वाले निर्दोष है। ये भागलपुर की घटना थी। भागलपुर बिहार का वो जिला जो कभी कर्ण के अंगदेश का हिस्सा था। यहीं पर विश्वविख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय ने अपना ज्ञान बांटा और अभी यह भारत की रेशम नगरी का तमगा लिए हुए है। बात उन्नीस सौ उनासी की है। भागलपुर में क्राइम रेट उफान पर था। अपहरण, हत्या और डकैती जैसे अपराध बाहुबलियों की दिनचर्या का हिस्सा थे। लड़कियां घर हो या बीच बाजार उठा ली जाती थी। उस साल नेवासी मर्डर जिले में दर्ज हुए। यह एक बहुत बड़ी संख्या थी। अपराधी पकड़े भी जाते, लेकिन नेताओं की शह और गवाहों के मुकरने से थाने में मेहमान की तरह कुछ दिन गुजार कर चले जाते। जब पूरे देश में भागलपुर कुख्यात होने लगा तो दिल्ली का दबाव लगा पटना पर और पटना ने वहां पर एस एस पी विष्णु दयाल की पोस्टिंग की। एस एस पी विष्णु दयाल ने जिले के पुलिसकर्मियों की एक सीक्रेट मीटिंग बुलाई। इस मीटिंग में चर्चा हुई कि कैसे इन अपराधियों पर लगाम कसी जाए। मीटिंग में operation gangajal लॉन्च करने का फैसला किया गया। भागलपुर के नवगछिया थाने से इसकी शुरुआत होती है। एक खतरनाक अपराधी थाने में बंद था। उसकी आंखों में पुलिस का कोई खौफ नहीं था। कुछ पुलिस वाले उसके बैरक में पहुंचे। उन्होंने अपराधी को जमीन पर पटक दिया। फिर दो पुलिस वालों ने उसके हाथ और दो ने उसके पैर पकड़े। एक पुलिस वाला उसकी छाती पर बैठ गया। उसके हाथ में बोरी सिलने वाला सुया था, जिसे बिहार में टकुआ बोला जाता है। उस पुलिस वाले ने टकुआ उसकी आंख में घुसा दिया। आसपास का इलाका उसकी चीखों से जन्ना गया। उसकी आंख से खून का फवारा निकल पड़ा। फिर उसकी दूसरी आंख में टकुआ घुसाया गया। उसके बाद उसकी आंखों में तेजाब डाला गया, जिसे पुलिस ने गंगा जल नाम दिया। इस तरह भागलपुर को पवित्र करने का operation gangajal लॉन्च हुआ। उस समय तैंतीस दुर्दांत अपराधियों के साथ gangajal kand हुआ। इसके बाद डॉक्टरों को थाने में ही बुलाया जाता, यह देखने के लिए कि अपराधी पूरी तरह अंधा हुआ कि नहीं। यदि नहीं तो पूरा किया जाता। पुलिस को गंगाजल ऑपरेशन की प्रेरणा इलाके में घटी एक घटना से मिली थी। कुछ डाकुओं ने आदिवासियों पर हमला किया। बार बार डाकुओं से तंग आ चुके आदिवासियों ने प्रतिकार करते हुए डाकुओं को पकड़कर टकुए से उनकी आंखें फोड़ दी थी। operation gangajal के कारण जिले में क्राइम रेट बिल्कुल नीचे आ गया। अब भागलपुर में शांति थी। कहा जाता है कि बिहार सरकार का इसे समर्थन था। यहाँ एंट्री हुई मानवतावादियों की। बुद्धिजीवी होने का तमगा ऐसे ही नहीं मिलता। आंसू बहाने पड़ते हैं हत्यारों के लिए।
मामला तब संज्ञान में आया जब अदालत में पेशी के दौरान आए इन अपराधियों को एक वकील ने देखा। जब उसने पड़ताल की तो ऐसे बहुत से मामले होने का खुलासा हुआ। इंडियन एक्सप्रेस ने इस मामले को देश स्तर की सुर्खियां दी। इंडियन एक्सप्रेस की खबर का शीर्षक था, आंखों को दो बार छेदा गया अंधा करने के लिए। जैसे ही ये खबर ब्रेक हुई, केंद्रीय मंत्री वसंत साठे ने कहा कि इंडियन एक्सप्रेस अखबार पुलिस का मनोबल गिराने की कोशिश कर रहा है। ज्यादा हो हल्ला मचने पर प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इस प्रकरण पर कहा कि वो इस बात पर यकीन नहीं कर पा रही है कि आज के युग में ऐसी चीजें भी हो सकती है। इन सब के बीच आखिरकार पीसना पुलिस को ही था। पंद्रह पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया गया। पुलिस वालों के सस्पेंशन पर भागलपुर की जनता सड़क पर उतर आई। जनता पुलिस बाई बाई के नारे लगे। जनाक्रोश के आगे सरकार को अपना निर्णय वापस लेना पड़ा। कुछ समय में ही सभी पुलिसकर्मियों को वापस ले लिया गया। एस एस पी विष्णु दयाल ने रिटायरमेंट के बाद बी जे पी ज्वाइन कर ली और दो हज़ार चौदह में झारखंड के पलामू से सांसद निर्वाचित हुए।